यमुना नगर के जिला सचिवालय में अनोखा प्रदर्शन देखने को मिला। सैंक्डो युवाओं ने पूरे शहर से एक अरक्षन मुक्थ भारत के मुद्दे को लेकर एक रेली निकाली। और भारत से अरक्षन को मुक्थ करने की मांग को लेकर जिला प्रशासन के माध्यम से प्रधान मंत्री के नाम एक ग्यापन भेजा। जहाँ एक तरफ प्रदेश में अरक्षन को लेकर राजनेतिक बयान बाजी हो रही है और उसे मुद्दा बनाकर राजनेतिक रोटिया से की जा रही है वहीं ऐसे में आज सैंकडो युवाओं ने अरक्षन को खतम करने की बात करते हुए एक विशाल रैली निकाली और नारे करते हुए यही संदेश दिया कि अरक्षन के नाम पर केवल राजनेती हो रही है इसे केवल 10 साल के लिए लागू किया गया था लेकिन राजनेतिक लोगों ने आज तक इसे लागू कर रखा है इसलिए अब भारत को अरक्षन मुक्त कर देना चाहिए हम किसी के खिलाफ नहीं है अरक्षन खतम होने से समाज में समरसता आएगी क्योंकि लोगों ने अरक्षन का केवल मिस्यूज किया है कि उनके बच्चे स्कूल में कर्वेंट स्कूलों में पढ़ते हैं उनकी अच्छी सिक्सा होती है कम्पिटीशन में वही लोग इन गरीब आदिम्यों का इसमें कोई भला होने वाला नहीं है तो ये जो समाज में दवेश इस अरक्षन के करन बढ़ता जा रहा है बाबा साब भी मरावंबेड कर ने इसको उस समय दस साल के लिए लागू किया था उस समय इसकी जरूरत थी सतर वर्स की अजादी के बाद यदि पिछली सरकार या अगली सरकार कोई भी जातिगत अरक्षन इसको लागू कर रही है उसके लिए सर्म की बात है और हमारा ये युवा जो इससे बिलकुल दुखी हो गया था जो सरकोई पर मारा मारा फिर रहा है बेरोजगार फिर रहा है इसके लिए इन्होंने जो मुहिम चलाई है हम सब लोग किसी भी जाती के लोग हैं हम इनके समर्थन में आज ये गोशना करते हैं कि जब तक इनका को बरोग कि भूट